Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज हम पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में। सर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्यों? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इसलिए क्योंकि हम मोस्टली जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को रेफर करते हैं या पढ़ते हैं या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए तैयार करते हैं तो हम इस पोर्शन को बहुत ज्यादा थॉरली नहीं पढ़ते हैं। हम जब इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा कि इसमें कितनी सारी लैंडमार्क चीजें हुई हैं जो ना सिर्फ आपके एग्जाम के लिए बट आपकी बेसिक नॉलेज के लिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि जब हम कभी अपने सेमेस्टर्स के एग्जाम देते हैं या कॉलेज में जब हम कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ते हैं तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से सवाल जरा कम आते हैं और इसलिए हमारी बिगिनिंग में ही अंडरस्टैंडिंग ये बन जाती है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली नाम की चीज जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरी वजह यह भी है कि जब हम बेयर एक्ट को पलटते हैं तो भी हमें पता चलता है कि सर उसमें तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का ऐसा कोई जिक्र तो है ही नहीं, तो हमें लगता है कि शायद हमारे लिए वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं हो। लेकिन आज के इस वीडियो लेक्चर को जब आप आखिरी तक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारे लिए क्यों इतना पढ़ना इंपॉर्टेंट है और उसमें कितनी सारी हिस्टोरिक चीजें हुई हैं जो आज भी हमारी कंट्री में प्रिवेल कर रही हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो लेक्चर को हम जल्दी से शुरू करते हैं और समझते हैं कौन सा कॉन्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में। तो सबसे पहले यही जान लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है क्या। असेंबली का मतलब जैसे कि हमारी आजकल पार्लियामेंट है वो भी एक असेंबली है, तो ये भी कोई असेंबली उसी टाइप की थी क्या? कह सकते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई थी किस लिए? प्योरली सिर्फ एक काम के लिए, वो था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के ड्राफ्ट को तैयार करने के लिए। यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को तैयार करने के लिए ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई गई। अभी के लिए हम सिर्फ इतना समझते हैं और इस वीडियो लेक्चर को आगे समझते हैं, तब हमें धीरे धीरे समझ में आएगा, हम अपना नॉलेज को एनहांस कर लेंगे और अपने कॉन्सेप्ट को बेस में बना लेंगे। ठीक है सर, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं और ये है फोटो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की। अगर आपको रेफर करना हो, अगर आप फोटो से अच्छी तरह समझते हो तो आप देख लीजिए, देख के ही समझ में आ रहा है कि थोड़े पुराने टाइम की फोटो। अगर आप ध्यान से इस फोटो को देखेंगे तो यहाँ आपको पंडित जवाहरलाल नेहरू जी दिखेंगे जो हमारे कंट्री के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर भी थे। तो इस वीडियो लेक्चर को हम आगे बढ़ाते हैं। किसी भी टॉपिक को शुरू कर लेने से पहले जान लेना क्या जरूरी है, उसका बैकग्राउंड। और यहाँ बैकग्राउंड क्या कह रहा है, ये कह रहा है नाइनटीन थर्टी फोर की, यानी कि ये बात कर रहा है ईयर नाइनटीन थर्टी फोर की, यानी हमारे इंडिपेंडेंस मिलने से कुछ ठीक ठाक समय पहले। क्या हुआ था इस समय? इस समय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली नाम के शब्द की फर्स्ट टाइम डिमांड करी गई थी। किसके द्वारा? सर एम एन रॉय के द्वारा। यानी कि एम एन रॉय सर जिनकी फोटो यहाँ पे लगी हुई है, इन्होंने first time in the history of India constituent assembly की एक डिमांड रखी थी। किसके सामने? ऑब्वियसली उस समय ब्रिटिश का रूल था तो ब्रिटिशर्स के सामने। अब ये एम एन रॉय सर कौन है, ये मैं चाहता हूं कि आप एक बार खुद सर्च करें। इनके बारे में भी एक बड़ी ब्रीफ हिस्ट्री है, अगर कभी हमें जरूरत लगी तो हम इनके बारे में भी कभी बात करेंगे। इनके बारे में आप एक बार पढ़ के देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने भी हमारे इंडियन डेमोक्रेसी में काफी कुछ कॉन्ट्रीब्यूट किया है और इनके अभी भी कुछ चीजें हैं जो आज भी सस्टेन कर रही हैं। और अगर आपको पता चलता है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं।
बताएं। अब हम आगे बढ़ते हैं। बैकग्राउंड में हमने सबसे पहले पढ़ा कि नाइनटीन थर्टी फोर में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की फर्स्ट टाइम डिमांड करी सर एम एन रॉय ने। उसके बाद उसके ठीक एक साल बाद नाइनटीन थर्टी फाइव में इस कीवर्ड को पकड़िए, I N C मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस जो आज भी है, ऑफिशियली डिमांडेड, यानी कि इन्होंने इन्होंने एक डिमांड रखी थी एक इनफॉर्मल वे में। I N C ने उसके ठीक एक साल बाद एक ऑफिशियल फॉर्मल डिमांड रखी ब्रिटिशर्स के सामने कि हमें एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए। किस लिए चाहिए? ताकि हम अपने देश का कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट कर पाए। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, कॉम्पोजिशन की बात करते हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो फर्स्ट टाइम कॉन्स्टिट्यूट हो गई थी कौन से टाइम पे? नवंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, यानी कि ओरिजिनली जब बोला गया था उसके ग्यारह साल बाद हमारी फर्स्ट टाइम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनके तैयार हुई। अब उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कुछ मेन फीचर्स को देख लेते हैं। पहला तो ये है कि उसमें ओरिजिनली कितने मेंबर्स होने चाहिए थे, थ्री एटी नाइन। हम आगे देखेंगे कितने हुए। तो थ्री एटी नाइन मेंबर्स का सैंक्शन था कि हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कंसिस्ट करेगी थ्री एटी नाइन मेंबर्स को। उसके साथ ही साथ इसमें एक बात करी गई आपके रिप्रेजेंटेटिव्स की, यानी कि हर एक कम्युनिटी जो हमारे देश में है उसका एटलीस्ट एक रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, यानी कि हर कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में होना चाहिए। और वो कैसे होगा? वो इस तरीके से होगा कि वो जो मेंबर्स हैं उस कम्युनिटी के वो इलेक्ट करके भेजेंगे अपने एक रिप्रेजेंटेटिव को। ठीक है सर। उसके साथ ही साथ और क्या कहा उसमें, बोला कि जो रिप्रेजेंटेशन है वो प्रोपोर्शनल होगा, यानी कि हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ओरिजिनली जो रिप्रेजेंटेशन होना है वो एक प्रोपोर्शनल वे में होगा। इसको कैसे समझे हम? इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि अगर कोई एक कम्युनिटी है जिसका नंबर ज़्यादा है तो ऐसा नहीं हो सकता कि एक कम्युनिटी जिसके सौ मेंबर हो और एक कम्युनिटी जिसका एक मेंबर हो, दोनों के मेंबर एक एक होंगे। जिस जिस कम्युनिटी का नंबर ज़्यादा है उसके रिप्रेजेंटेशन की ज़रूरत ज़्यादा पड़ेगी, इसलिए इस बारे में ये बात करी गई। और उसके साथ ही साथ जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है उसकी वोटिंग किस बेस पे काम करेगी? सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, जो कि हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी पढ़ते हैं, यानी कि एक पर्सन एक वोट दे सकता है। ठीक है। अब जो प्रिंसली स्टेट्स थे, यानी कि ब्रिटिशर्स के टाइम पे जो स्टेट्स प्रिंसली थे, प्रिंसली स्टेट्स थे, उनमें ये क्लॉज नहीं था कि वो अपने मेंबर्स को इलेक्ट करके भेजेंगे। वहां पे जो भी वहां के रूलर थे या जो भी वहां पे आप कह सकते हैं प्रिंसली स्टेट थे, तो हम उनको प्रिंस बोल देते हैं कि जो भी वहां के प्रिंस थे वो वहां के मेंबर को नॉमिनेट करके भेजेंगे, यानी उस स्टेट से एक नॉमिनेटेड मेंबर आएंगे। किसके द्वारा? Head of the princely state, जिसको हम यहाँ पे समझेंगे प्रिंस बोल के। ठीक है सर। कॉम्पोजिशन में कुछ और देख लेते हैं। जब ये इलेक्शन हुआ, यानी कि जब हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का इलेक्शन हो गया, जब हमारे नंबर्स डिसाइड हो गए, तो I N C यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस मेजॉरिटी के साथ आगे आई। उनके पास दो सौ आठ सीटें थी, यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो मेंबर्स थे वो दो सौ आठ थे। मुस्लिम लीग के तिहत्तर थे। अब मुस्लिम लीग क्या है सर? अगर आप इसके बारे में भी पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि नाइनटीन हंड्रेड सिक्स में फर्स्ट टाइम मुस्लिम लीग की स्थापना हुई बांग्लादेश और पाकिस्तान के एरिया के। हम मोस्टली हम समझते हैं इसको बांग्लादेश के जो प्रोमिनेंट मुस्लिम लीडर्स थे उन्होंने एक मुस्लिम लीग की शुरुआत की और उन्होंने डिमांड रखी पहली बार किससे? ब्रिटिशर्स से, कि उनको एक मुस्लिम कंट्री अलग से बना के दी जाए, जिसको हम पाकिस्तान भी कहते हैं।
तो ये मुस्लिम लीग है, इसके बारे में भी हम कभी और किसी दूसरे वीडियो में डिटेल में समझेंगे। अभी के लिए समझ लेते हैं कि मुस्लिम लीग को तिहत्तर सीटें मिली। उसके बाद जो स्मॉल एंड इंडिपेंडेंट ग्रुप्स हैं, यानी कि जो स्मॉल कम्युनिटीज़ हैं, जो इंडिपेंडेंट हैं, जो किसी पार्टी के साथ नहीं थे अलाइंड, उनको मात्र पंद्रह सीटें मिली। तो ये था हमारा टोटल नंबर जो लोग वहाँ पे Constituent Assembly में पहुंचे। उसके साथ ही साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कॉन्स्टिट्यूएंट Constituent Assembly के बारे में जान लेने की, वो ये है कि उस समय Constituent Assembly में हमारे देश का हर एक इंपॉर्टेंट चेहरा वहां मौजूद था सिवाय दो लोगों के। एक कौन थे वो? एक थे हमारे मोहम्मद अली जिन्ना और दूसरे थे महात्मा गांधी। अब ये क्यों नहीं थे उस Constituent Assembly के मेंबर, ये अपने आप में एक डिबेटेबल टॉपिक है, अलग अलग परसेप्शन है, अलग अलग राइटिंग्स हैं इसके बारे में। अगर हम उसको रेफर करें तो हम शायद अपना अलग अलग ओपिनियन बना पाएँ। आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है, आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं भी जरा देखूं कि हमारे स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं इस ओपिनियन के बारे में। खैर आगे बढ़ते हैं, वर्किंग के बारे में ध्यान रखते हैं कि हमें ये पता चल गया कि सर Constituent Assembly क्या है, उसकी शुरुआत कब हुई और उसमें ओरिजिनली क्या फीचर्स थे। अब Constituent Assembly बन चुकी है तो वो काम क्या करेगी और कैसे करेगी। तो दिसंबर नौ नाइनटीन फोर्टी सिक्स को पहली मीटिंग हुई किसकी? Constituent Assembly की, यानी जो Constituent Assembly इलेक्ट हुई उसकी पहली मीटिंग हुई दिसंबर नौ नाइनटीन फोर्टी सिक्स को। मुस्लिम लीग, जिसके बारे में हमने पिछली स्लाइड में बात करी, उन्होंने क्या किया? बॉयकॉट कर दिया उसको। क्यों बॉयकॉट कर दिया? क्योंकि उनकी डिमांड थी कि हमारे लिए एक अलग मुस्लिम स्टेट हो, एक अलग मुस्लिम कंट्री हो, जहां का कॉन्स्टिट्यूशन अलग हो और जिसके कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करेंगे हम, ठीक है। और जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, और उन्होंने इंसिस्ट किया कि एक अलग स्टेट दिया जाए पाकिस्तान नाम का, ठीक है सर। मीटिंग जो थी वो अटेंड कितने लोगों ने करी? मात्र दो सौ ग्यारह लोगों ने, ठीक है सर। इलेक्ट इससे काफ़ी ज़्यादा हुए थे। ये नंबर इतना डिग्रेड होने का एक वजह ये भी है क्योंकि मुस्लिम लीग ने इसको बॉयकॉट कर दिया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक नाम है, इसको आप पढ़िए। ये कौन थे? ये elected as interim president of the assembly. Interim president sir क्या होता है? ये जो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, ये इलेक्ट हुए इंटरिम प्रेसिडेंट के रूप में। प्रेसिडेंट क्यों? क्योंकि ये Constituent Assembly है तो उसका एक प्रेसिडेंट होना चाहिए। और इंटरिम प्रेसिडेंट क्यों? क्योंकि इतनी इमीडिएट इफेक्ट से एक प्रेसिडेंट को इलेक्ट कर लेना पॉसिबल नहीं था, लेकिन एक प्रेसिडेंट की प्रेजेंस होने की जरूरत थी। तो इसीलिए जो सबसे सीनियर मेंबर थे, जो कि सिन्हा सर थे, इनको बनाया गया इंटरिम प्रेसिडेंट जब तक कि एक परमानेंट प्रेसिडेंट की नियुक्ति ना कर दी जाए, ठीक है सर। और ये जो चीज़ थी हमने करी, ऐसा क्यों किया, इन्हीं को क्यों बनाया, किसी और को क्यों नहीं बनाया? ऐसा इसलिए था क्योंकि ये सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर थे उस वक्त Constituent Assembly के, और ये चीज़ हमने अडॉप्ट करी थी फ्रेंच से, यानी फ्रांस की कंट्री से। वहां पे ये होता था कि Constituent Assembly के जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर थे उनको उसका प्रेसिडेंट नियुक्त किया जाता था, ठीक है सर। फिर उसके बाद ग्यारह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स, इस डेट को याद रखिएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रेसिडेंट। अब इतना ही बच्चा पढ़ेगा और सोचेगा ओहो इसी दिन हमारे राजेंद्र प्रसाद जी प्रेसिडेंट बन गए थे कंट्री के, ये गलत है। पूरा पढ़िए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रेसिडेंट बने और H C Mukherjee vice president बने असेंबली के। ये बात सच है कि हमारे कंट्री के भी प्रेसिडेंट रहे थे, लेकिन ग्यारह दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को ये जो इंटरिम प्रेसिडेंट थे इनको हटा के एक परमानेंट प्रेसिडेंट की नियुक्ति करी गई और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रेसिडेंट बने और मुखर्जी जो थे वो बने vice president of the assembly. फिर सर बी एन राव, ये कौन थे? ये एडवाइजर थे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन Constituent Assembly के, ताकि कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड सभी मैटर्स में ये एड एंड एडवाइस कर सकें उस असेंबली को, ठीक है सर।
ऑल टोटल हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की ग्यारह सेशंस हुई। अब इसमें कुछ लोग बोलेंगे बस ग्यारह, नहीं, आप समझिए इस बात को, ये कोई छोटा मोटा काम नहीं कर रहे थे, ये कोई मामूली बिल पास नहीं कर रहे थे, हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट कर रहे थे। यानी आप सोचिए कि इस ग्यारह सेशन को करने में इनको समय कितना लगा, दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन। यानी कि एक महीने में भी अगर एक करते तो भी ये ग्यारह महीने में ही खत्म हो जाता। इसका मतलब यह है कि एक सिटिंग के बाद कितनी सारी चीजें डिसाइड होती होंगी, उसमें कितने सारे होमवर्क्स किए जाते होंगे, उसके बाद नेक्स्ट जो सिटिंग है उसको शेड्यूल किया जाता होगा। इसलिए हमें समझना क्या है कि ग्यारह सेशन टोटल हुए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, जिसमें से टाइम कितना लगा, दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन। जनवरी चौबीस उन्नीस सौ पचास, जनवरी चौबीस नाइनटीन फिफ्टी को constituent assembly had its final session. ये हमारे लिए समझने वाली बात है कि नाइनटीन फिफ्टी में हमारे जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसका फाइनल सेशन हुआ, जिसमें किन्होंने जिसमें ये डिसाइड हुआ कि जो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया है from January twenty six nineteen fifty till the formation of new parliament, constituent assembly का फॉर्मेशन और वर्क वहां पे होगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। अभी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्या है सर? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन एक रेजोल्यूशन है जो जवाहरलाल नेहरू लेके आए थे। इसमें क्या हुआ था इसको पढ़ते हैं। दिसंबर थर्टीन नाइनटीन फोर्टी सिक्स को Jawaharlal Nehru moved the historic objectives resolution in the assembly, यानी कि उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में उन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन नाम का एक रेजोल्यूशन पास किया। सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो था वो बात करता था किस बारे में, वो बात कर रहा था fundamentals and philosophy of the constitution के बारे में, यानी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का सोल क्या है वो बेसिकली उसके बारे में बता रहे थे इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के। बड़ा पॉपुलर और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप चाहें तो उसके बारे में भी पढ़ सकते हैं। ओके, तो ये आया। इसके बाद क्या हुआ, यूनानिमसली इसको अडॉप्ट किया गया, यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कोई भी ऐसा नहीं था जिसने इसको अपोज किया हो, और ये यूनानिमस तरीके से अडॉप्ट हो गया जनवरी twenty two nineteen forty seven में। ठीक है सर, अदर फंक्शंस क्या थे? अब सबको ये लगता है कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, खत्म हो गई बात। नहीं, ऐसा नहीं है। अब आप जरा सुन के देखिए और पढ़ के देखिए। सबसे पहले और भी कुछ फंक्शंस थे जो उन्होंने किए। सबसे पहला पढ़ते हैं। सबसे पहला था कि उन्होंने रेटिफाई किया इंडिया की मेंबरशिप को किसमें, कॉमनवेल्थ में, मई नाइनटीन फोर्टी नाइन को। कॉमनवेल्थ क्या है, ग्रुप ऑफ कंट्रीज है, जैसा आपको पता है हम कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि अमेरिका उसमें पार्टिसिपेट क्यों नहीं करता, ये वही रीजन है। कॉमनवेल्थ भी एक अपने आप में बड़ा टॉपिक है। अभी हम सिर्फ ये समझते हैं कि कॉमनवेल्थ गेम्स में, सॉरी कॉमनवेल्थ की जो कंट्रीज हैं उसमें जो उसकी इंडिया की मेंबरशिप है उसको रेटिफाई किया, यानी कि इंडिया उसका मेंबर रहेगा। ये डिसीजन भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने लिया था। हमारा national flag, national anthem, national song, ये तीनों चीज़ें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ही अडॉप्ट करी थी। और साथ ही साथ जो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जिनके बारे में हमने ऊपर पढ़ा, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे इलेक्टेड, वो हमारे देश के भी पहले इलेक्टेड प्रेसिडेंट बने और उनको भी इलेक्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ही किया था। इसीलिए मैं आपको बोल रहा था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें बहुत सारे लैंडमार्क चीजें हुई हैं, इसलिए आपको उसको डिटेल में पढ़ना जरूरी है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। ड्राफ्टिंग कमेटी की बात करते हैं। अब हमने अभी तक समझा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में, उसमें कितने मेंबर्स थे, उसमें बहुत सारे मेंबर्स थे सर, हंड्रेड में मेंबर्स थे। लेकिन उन हंड्रेड मेंबर्स को अगर हम साथ में बैठा के बोलते कि आप कॉन्स्टिट्यूशन को लिखिए तो शायद प्रॉब्लम होती। इसीलिए कुछ एक्सपर्ट मेंबर्स को उठाया गया जो उस पर्टिकुलर एरिया में बहुत स्पेशलाइज थे और उनके उनके नाम के साथ ड्राफ्ट किया गया क्या, सात लोगों की लिस्ट जो कि क्या बनाएगी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करेगी। ठीक है सर, तो ड्राफ्टिंग कमेटी बनी, कब बनी? अगस्त उनतीस नाइनटीन फोर्टी सेवन को। ये कितने लोगों की कमेटी थी? सेवन मेंबर्स की कमेटी थी। ठीक है सर, कौन कौन मेंबर थे? बी आर अंबेडकर उसके चेयरमैन थे, एन गोपाल स्वामी उसके मेंबर थे, ये बाकी के ये जो चार लोग हैं ये उसके मेंबर थे, इनके नाम आप अपने हिसाब से पढ़ लीजिएगा। और ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की ड्राफ्टिंग कमेटी की एक तस्वीर है जिसको हम आगे और डिटेल में देखते हैं। ये है the people who drafted the constitution of India, आप इसको देख सकते हैं, बी आर अंबेडकर सर, ये बाकी के जो मेंबर्स हैं ड्राफ्टिंग कमेटी की, ये उनकी फोटो। और एक मैंने आपको बताया था ये एड एंड एडवाइस के लिए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, तो ये बी एन राव सर हैं जिनको रखा गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की एड एंड एडवाइस के लिए, कि कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए कभी किसी एडवाइस की जरूरत पड़े तो बी एन राव सर उसके लिए थे। ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी पे आते हैं तो first draft of the Constitution of India was published by the drafting committee in February nineteen forty eight. Nineteen forty eight के फरवरी में पहला ड्राफ्ट जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की ड्राफ्टिंग कमेटी ने कॉन्स्टिट्यूशन का दे दिया, लेकिन उसके बाद उसका बहुत क्रिटिसिज्म हुआ, सजेशन आए। जाहिर सी बात है, हम कोई चीज़ पहली बार करेंगे तो हर कम्युनिटी को लगता है इसमें हमारे बारे में कम बात है, इसमें ज़्यादा बात है, इसमें चेंजेस होने चाहिए। तो इसीलिए इस चीज़ के चक्कर में अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी एट में उसका सेकेंड ड्राफ्ट आया और फाइनली जो है constitution was adopted in November twenty six nineteen forty nine. ठीक है, और preamble, three ninety five articles and eight schedules originally उस समय थे उसमें। ठीक है सर, और प्रियम्बल के बारे में एक और जानने लायक बात क्या है कि वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बाद इनैक्ट हुआ था। ठीक है सर, और उसके साथ ही साथ ये भी आप जान लीजिए, ये भी जानने लायक बात है कि some provision of the constitution came into force on the same day, that is twenty six November nineteen forty nine, और जो बाकी के प्रोविजन थे वो twenty six January nineteen fifty, यानी कि कुछ प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के इसी दिन आ गए थे फोर्स में, that is twenty six November nineteen forty nine, और बाकी के जो बचे हुए प्रोविजंस थे वो आए twenty six January nineteen fifty को। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब मैंने आपको जैसा बताया कि हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने केवल कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट नहीं किया, और भी बहुत सारी चीज़ों में काम किया, और उसके साथ ही साथ वो इतनी बड़ी असेंबली थी तो उसमें अलग अलग कमेटीज़ होती हैं। अगर आप देखेंगे जैसे आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं तो तो आपकी उस यूनिवर्सिटी में अलग अलग कमेटीज़, अलग अलग सेल्स होते हैं ताकि स्मूथ फंक्शनिंग हो सके उस यूनिवर्सिटी की। सिमिलरली यहाँ पे भी ये प्रिंसिपल अप्लाई हो रहा था, तो हम अलग अलग कमेटीज़ को देखते हैं। ये थी एक ad hoc committee on national flag, जिसके बाद जिसको डिसीजन लेना था किसके बारे में, नेशनल फ्लैग के बारे में। इसके चेयरमैन कौन थे? Sir Rajendra Prasad. Advisory committee on fundamental rights, minority and tribal excluded areas, यानी कि हमारा जो फंडामेंटल राइट है उसके कौन थे? Chairman Sardar Vallabh Bhai Patel. Committee on functions of the constituent assembly, यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फंक्शन कैसे करेगी उसके ऊपर जो कमेटी बनी थी उसके मावलांकर सर जो थे वो उसके चेयरमैन थे। Committee on rules of procedure, यानी कि जो रूल्स फॉलो किए जाएंगे, जो प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा, उसके जो थे चेयरमैन वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे। Credential committee Alladi Krishnaswamy Ayyar. Drafting committee जैसा हम सबको पता है सर बी आर अंबेडकर. उसके बाद Excluded and partially excluded areas other than those in Assam sub committee, यानी कि एरियाज को डिसीजन लेने के लिए कि कौन से एरियाज इंक्लूडेड है नहीं है, आपको उसके बारे में भी हम एक लेक्चर में बताएंगे। A V Thakkar sir. Union powers committee, यानी कि यूनियन की क्या पावर होंगी वो जवाहरलाल नेहरू सर उसको चेयर कर रहे थे। उसके बाद फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी को Rajendra Prasad sir. Fundamental right sub committee, यानी कि फंडामेंटल राइट के ऊपर एक ओरिजिनली कमेटी बनी हुई थी जिसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, उसकी एक सब कमेटी बनी जिसमें जे बी कृपलानी सर थे। House committee B Pattabhi Sitaramayya, minority sub committee H C Mukherjee, north east front tribal areas and Assam excluded and partially excluded areas sub committee Gopinath Bardoloi, order of business committee K M Munshi, states committee Jawaharlal Nehru, steering committee Rajendra Prasad, union constitution committee Jawaharlal Nehru. ठीक है सर, समझ गए हम। अब एक हम आखिरी में इस लेक्चर को समअप करने के लिए, यानी कि आप इतनी सारी चीज़ें ऑब्वियसली याद नहीं रख सकते, तो अगर आप केवल इस स्लाइड को देख लेंगे तो ये लेक्चर आपके लिए समअप हो जाएगा और कितनी चीज़ें आपके लिए याद करने लायक हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर से वो आप क्रैक डाउन कर लेंगे। तो जल्दी से हम देख लेते हैं की पॉइंट्स और मस्ट नो चीज़ें हमारी Constituent Assembly से। फर्स्ट मीटिंग हुई थी उसकी नाइन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स को। फर्स्ट इंटरिम प्रेसिडेंट कौन थे? सिन्हा सर थे। इलेक्टेड प्रेसिडेंट कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ड्राफ्टिंग कमेटी कब शुरू हुई? Twenty nine August nineteen forty seven को। चेयरमैन कौन थे उसके? बी आर अम्बेडकर सर थे। कितना टाइम लगा? Two years eleven month eighteen days. Constitution कब अडॉप्ट हुआ? Twenty six November nineteen forty nine को। इन्फोर्स हुआ नाइनटीन फिफ्टी को। National flag twenty second July nineteen forty seven को। यानी कि आप एक बार देखिए कि ये जो चीज़ें हैं इंडिपेंडेंस से जस्ट पहले हमने नेशनल फ्लैग को लिया। National anthem and national song twenty fourth January nineteen fifty. First president जो है हमारे ट्वेंटी फोर्थ जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को इलेक्ट हुए और हमारे देश के फर्स्ट प्रेसिडेंट बने। तो ये था हमारा वीडियो लेक्चर किस बारे में? Constituent Assembly के बारे में, जो कि आता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंडर में। और इसको पढ़ लेना और समझ लेना की जरूरत क्यों है हमें, वो इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद I hope आपकी क्लियर हो गई हो, ये डाउट आपके मन में क्लियर हो गया हो। स्टिल अगर आपके दिमाग में कोई डाउट रह जाता है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपको फॉलो अप करके उस डाउट को क्लियर कर देंगे। I hope video lecture आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, और अगर रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए और अपनी लर्निंग को और भी ज़्यादा एनहांस करने के लिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.